नमस्कार दोस्तों एक बहुत बड़ी न्यूज आ रही है इस्पेशली कॉंगर्स फाल्टी और उनके नेता रावल गांदी के लिए बहुत बड़ी खुशका भी है दोस्तों आप लोगों आप तक शाहिद न्यूज देख ली होगे निदेखे हो तो मैं बता दूं जो सुप प्रेदी इस्टे लगा दिया गया दोस्तों इससे क्या होगा इससे बहुत कुछ होने वाल होने वाला है बहुत अच्छी न्यूज और रावल गांदी के लिए यह इतनी बड़ी ख़बर है कि रावल गांदी आप चुनाव लड़काएंगे 2024 का तो क्या आप तक नहीं पर अगस की न्यूज इन मेजर रिलिफ फोर रावल गांदी रावल गांदी जी को क्या होगा बहुत बड़ी रात मिलिया जो सुप्रीमी कोल्ट आप इंडिया है उसने इस्टे कर दिया किसको सजा मली थे बेसिकली को मोधी संट नेम जो मोधी संट नेम डीपेमिशन केस मोधी संट नेम डीपेमिशन केस में इनको जो सजा मेली थे टू इयर की उसको क्या किया उसको इस्टे कर दिया तो इसका क्या इंपेक्ट होगा सब कुछ के बारे हम डिटेल में डिसक्रस करेंगे सेकर न्यूज देख सकते हैं BBC न्यूज की रावल गांदी इंडिया सुप इस पीच में इननों कहा कि सभी जो चोरों के संटेम सभी जो चोरों के संटेम मोधी क्यों होते हैं अब फिर इननों उदान दिया एक यह करके एक्जामपल दिया जैसे कि Nirao moody पिर इन्होंने सार में इसके नेंद्र मोदी जी का भी नाम लिया उस टाइम राफिल का मामला चल रहा था आगर आपको ध्यान हो तो तो बेसिकली यह भाजबा सरकार का जो कर्प्शन का मामला था नो उसको उजागे करना चाहिए तो इसी करब में इन्होंने का है कि सबी जो गुजरात के बीजैपी के मेले हैं सकते हैं इन्होंने यह का कि आप ब्रस्ते चाह आप म्होड़ी जी पर लूघ रहते हैं तो यह क्या Woah कि अपने क्या कर दोस्तों इन्होंने क्या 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 इसमें के खिलाब में रावल गांदी जी खिलाब के किसी इसका क्रीमिनल डीफेमेशन एब किसी का नाम चलेतर लेंगे ऐसा बदनाम कर सकते बदनाम में के लिए वैसे कानून है कोई भी आप खिलाप कुछ भी नहीं बोल सकता यह इसा इस को करते हैं जो इंडियन पेनल कोड एपसी कि सेक्षन 499 में इसको डिफाइन किया गया दोस्तों और इसी आई पीसी की जो जो स्टेक्शन फाइब देड इसमें इसके लिए सजागा परावदान है अगर कोई व्यक्ति अपने शब्दोसा किसी को बधनामी करता है कुछ इसा करता है जो सत्य निया तो उसको मेक्सियम 2 साल तक इस लगार तक उसको क्या कर सकते जा दिया सकती है इस आई पी सेक्शन फ तो इन्होंने क्या किया अधिक्तम दो साल की दे सकते दे चारते तो छे मने के लेकिन इननने क्या अधिक्तम जो सजा का परावदान था उस ही का प्रयोग किया और साथ में हालागे जेलाख नहीं क क्यों साथ में इनको क्या आप बेल दे दिऑ ऐक मन्त में अपील कर सकते हो भाकने के नदर जो साल की सजा होना इतना मेट tay लेकिन आपकोस्ट किसी MP MLA को दो साल की सजा के थी और दोस्तो एक पिपल स्पा किया एक्ट है बारत में लिफ्पल‌चुशंक रीपरजबुटिटिव 1 लबा दो स्पाडल्स रीप रीपरॉजुंटेटिव एक्ट नैंटी फिफिटी में बणाए था नो काम होते हैं जिसने काम किये हैं सब जानते इसको इस कानून को प्राइक्ट 1951 इस कानून में यह प्रावदान है कि अगर किसी MP MLA को MP MLA को दो या अधिक तू यह या मोर से अधिक की सजा होती है तो एक तो वह क्या हो जाएगा हां तो वहां अपने पर्स्ट्र इसक्वालीपाई हो जाएगा अगर आप MP हो अगर आपको दो साल की अउस्ट्र जड़क सजा मिल दी तो आपका प्रण चल जाएगा साथ मैं साथ मैं छे एर तक नेश्च एर तक आप इलेक्शन नहीं लड़ सकते सोचो कित सबसे पहले इनकी MP की पोस्ट गई MP का किया डिस्कौलिफाई कर दे थे रूद परबाउसिन को मैंने का से दिस्कौलिफाई कर दे इनका बंगलो भी खाली हो गया यह तो न्यूज का पर चाट जाओं में थी कि रावल ढांदी का क्या किया गवर्णर ना बंगला खाली कर तक चुनाव नहीं लड़ पाते हैं तो सोच्व कोंगेस्स पालिटी के लिए प्रियम का सबसे बड़ा दाविदार है वह दोजाट चोबीस के लेक्षिन में अगर रावल गांदी जी पर यह सजा बरकराद रती अगर आज सुप्रिंग कोड़ इस्टे नहीं देता तो क्या ह पाते इतना ज्यदा चिंदा जनक बात थी तो बाद में इन्हुन ने अभजाइक सी बाते सजा मिलेगी तो अपिल करते ही है तो गुजराथ हाई कोड में इन्हों अप्पिल करी लेकिन गुजराथ हाई कोड ने इनको को दोसी माना दोस्तो यह जो को छर्या मिली न को इसको सब्सकेंड करने से मना कर दिया और विए अप जानते यह नों सुप्रीम कोड में आज 4 अगस को इसका निन्न दिया अब यहां इस चीज का अंतर समल लो कि शचाब करने का मतलब नहीं बरी कर दिया रावल गांधी को बरी निकिया जो यह दो साल की सजा मिली यह बरी निकिया इसका एक इसका दो परिणाम होंगे एक तो एमपी बन जाएंगे वापस से क्या होगा जब सजा पर इस्टे लगा थे सुप्रिंग कोड ने तो जो उनकी MP की जो सांच सदी की पद्गी खारी जोगी थी वह वापस से वापस से बेक हो जाएगी और वह ऐसा करते हैं लोग कि मंदे से क्या करेंगे वापस पाल्लामेंट में जाने लग जाएगे मडे से क्या होगा वापस पडाल्लामेंट में जाने से लग जाएगЕ लोगसमहण अद्यक्षाय को प्रस निकालना पड़ेगा सबसे पहले न्यूज लंबी चोड़ी न्यूज है इसको पर मैंटर क्या था मैंने बता दिया 2019 में करनाटका की रेली थी बेसिकली 2019 में जो आप जानते हो करनाट जनल इलेक्षन था उसमें ये करनाटका में रेली में स्पीज दे रहते तो इन्होंने बहुता है नाम लिए ललीत मोधी और नरेंदर मोधी तो फिर क्या हुआ उप्ट मोदि यह क्या हो गया है इनको लगा लिए सभी मोधी को चोर बोल रहा है तो मतलब मैं भी चोर हूं और और भी सब चॉर है तो कहीं नियक्त यह हमारा क्या है यह हमारा डीमेंसन हैं are we do क्रिमिनल डिफेमेंशन केश्थ करा दिया जो अप्रादिकरन द simplemente मैंने बताया ऑप है की ना आप साधा 699 वह से कंगेर कर स्य नारे कि परहुदा अधिक्तम 2 चीनρα के युआ प्रहुदा नहीं इसके बाद में बताया कि सुरत की कोल्ट में चला वहां पर जदने ताउल गांदी को दोशी माना और दो साल की सजया सुनाइए इसमें प्रावदान है कि दो साल से अधिक दोशी पाई जाने पर MPMLA सबसे पर जाएगा उसका त्युन प्रभाव से पद चल जाएगा कई लोगों गया है अभी आजम खान का गया था उससे पहले वह अंसारी का गया है बहुत लोगों का पद गया है सजया मिलने भाद 6 एर तक एलेक्शन नहीं लड़ सकते अब अगले 6 साल तक चुनावन लड़ पाएंगे यह तो 2023 की बार ती 2028 तक चुनावन लड़ पाते यह तो यह बहुत बड़ा जटकार हो था मनेगा है मनेगा दोस्तों इतना ही जल्द मिलेंगे तब तक लिए थैंक्यू जैइंट झाल तक पूस्तोंais कर दोस्तों डाया है